आप सभी को मेरा सादर नमस्कार। आपके अपने YouTube channel let's study with Vandana Agarwal में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, कोविड के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार के उच्च स्तरीय बैठक में जो डिसीजन लिया गया है, उसके अनुसार 6 जनवरी से उत्तर प्रदेश में कुछ नए नियम लागू कर दिए जाएंगे। क्या हैं ये नए नियम और किस तरह से इनका पालन कराया जाएगा, आज की वीडियो में हम जानेंगे इसी के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो कृपया इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए देखते हैं कि 6 जनवरी से उत्तर प्रदेश में कौन से नए नियम लागू किए जा रहे हैं। देखिए, राज्य में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए जो आपदा प्रबंधन समूह है, यानी कि क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में निर्णय लिए गए हैं। आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी दुकानें आठ बजे तक खुली रहेंगी। रात्रि दस बजे से सुबह पाँच बजे तक नाइट कर्फ्यू जारी रहेगा। क्लास नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ एवं ट्वेल्थ की क्लास एवं सभी कॉलेज पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुलेंगे। ऑनलाइन क्लास को प्राथमिकता दी जाएगी। क्लास एट्थ तक के सभी क्लास ऑनलाइन ही चलेंगे। कोचिंग क्लास जो कि नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक के लिए है वो पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ ही खुल सकेंगे। सभी सरकारी और गैर सरकारी कार्यालय पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ खुलेंगे। किसी भी बाहरी व्यक्ति का कार्यालय में प्रवेश वर्जित रहेगा। सभी पूजा स्थल श्रद्धालुओं के लिए अगले आदेश तक बंद रहेंगे। केवल पुजारी ही पूजा कर सकेंगे। Cinema hall, gym, park, club, stadium, swimming pool, इन पर पूर्णतः प्रतिबंध रहेगा। रेस्टोरेंट, ढाबे आदि पचास प्रतिशत कैपेसिटी के साथ खुलेंगे। शादी विवाह में अधिकतम पचास व्यक्ति और अंतिम संस्कार में बीस व्यक्ति की अनुमति होगी। सभी राजनीतिक, सामुदायिक, सांस्कृतिक, सार्वजनिक आयोजनों में अधिकतम पचास व्यक्ति की अनुमति होगी, परंतु इसके लिए जिला प्रशासन से अनुमति लेनी होगी। शॉपिंग मॉल पूर्णतः बंद रहेंगे। तो ये हैं कुछ ऐसी चीज़ें जो कल से आपके लिए बदल जाएंगी। तो आप घर से ज़रूरत होने पर ही बाहर निकलें और जब भी घर से बाहर निकलें तो कृपया मास्क लगाकर ही निकलें, क्योंकि कोविड का संक्रमण दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। ये थी आपके लिए न्यूज़। वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।